नमस्कार दोस्तों, welcome direction study point, मैं हूं शुक्ला। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो B S S C inter level mains में आपका पोस्ट कोड टू, थ्री और फोर के लिए जो है फिजिकल की जो है ली जा रही फिजिकल लिया जा रहा है और आपका जो वनरक्षी का पोस्ट अभी आगे आने वाला है उसके लिए भी जो है फिजिकल का डेट जारी कर दिया गया है। लेकिन उससे पहले वनरक्षी का फिजिकल हो उससे पहले जो अधिनायक अनुदेशक का आपका फिजिकल हो रहा है उसमें जो है कुछ ऐसे छात्र पाए गए हैं जो कि फर्जी थे और उन्हें गिरफ्तार भी किया गया है। तो इसके बारे में पूरी बात जो है इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान सात फर्जी अभ्यर्थी जो है गिरफ्तार हुए थे। आप सभी को पता है कि फर्जी अभ्यर्थी बहुत सारे एग्जाम में रहते हैं, तो इसमें जो है इन पर शिकंजा कस लिया गया। तो अगर आप इसमें हैं तो आप इसको जो है ध्यान से देखिए। लिखा क्या है, जगजीवन स्टेडियम में बिहार पुलिस के एएसआई एवं टंकक के अधिनायक अनुदेशक यानी कि जो आपका अधिनायक अनुदेशक बीएसएससी का पद है के लिए हो रही शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान सात फर्जी अभ्यर्थियों को गिरफ्तार किया गया है। तो देखिए जो आपका पोस्ट कोड टू थ्री फोर था उसके लिए आपकी जो फिजिकल हो रही है उसके लिए जगजीवन स्टेडियम में ही आपका फिजिकल हो रहा है bssc_mains का। और इस दौरान शारीरिक दक्षता में सात जो है फर्जी अभ्यर्थियों को गिरफ्तार किया गया है। ये वही अभ्यर्थी होंगे जो किसी गलत तरीके से जो है एग्जाम दूसरे को बैठाकर दिलवाए होंगे या फिर जो भी हुआ हो। तो देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, इस संबंध में थानाध्यक्ष मुकेश कुमार मुकेश ने बताया कि जगजीवन स्टेडियम में बिहार पुलिस के एएसआई एवं टंकक अधिनायक अनुदेशक यानी कि स्टेनोग्राफर के पद के लिए परीक्षाएं जो है हो रही हैं। इसमें सात अभ्यर्थियों के हस्ताक्षर व अंगूठे के निशान फर्जी पाए गए हैं, यानी कि जो अंगूठे का थंब इंप्रेशन होता है वो मैच नहीं कर पाया है और हस्ताक्षर भी जो है फर्जी पाया गया है, यानी कि ज़रूर ये किसी दूसरे के जगह पर या तो देने आए होंगे या तो जो है स्कॉलर वाली जो बात आती है यहाँ पर जो है साफ साफ देखने को मिल रहा है। स्कॉलर जो बैठाए जाते हैं एग्जाम में तो यहाँ पर जो है वो पकड़े जा रहे हैं, उन्हें तत्काल हिरासत में लेकर थाने जो है लाया गया है। इसमें नंदलाल पासवान का पुत्र दिनेश कुमार, ब्रह्मदेव प्रसाद के पुत्र अभिषेक कुमार, यहाँ पर देखिए सात लोगों का नाम यहाँ पर लिखा हुआ है। ये नालंदा व बिहार शरीफ इलाके के रहने वाले हैं। पूछताछ के क्रम में आरोपितों ने बताया कि लिखित परीक्षा के दौरान पैसे देकर अपनी जगह किसी अन्य को बैठाया था, मगर शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान वे खुद शामिल हुए। तो देखिए जिन्होंने किसी को जो है मुख्य परीक्षा जब लिखित परीक्षा हुआ था उसमें किसी और को जो बैठा के एग्जाम दिलवाया था और शारीरिक दक्षता परीक्षा में खुद आने पर जो है मैच नहीं हो पाया है। तो देखिए यहाँ पर सात जो है फर्जी कैंडिडेट जो है पकड़े गए हैं और निश्चित तौर पर इन सात के जगह पर जो है सात जो वास्तविक कैंडिडेट होंगे उनको जो है मौका मिलने वाला है। तो देखिए यहाँ पर इस बात से ये समझ में आ रहा है, इसे आपको क्या ध्यान देना चाहिए कि जितने भी फर्जी छात्र हैं या तो वो फिजिकल में जाएँ ही मत, या तो जो है जाएंगे तो ज़रूर पकड़े जाएंगे। ये बात यहाँ पर जो है स्पष्ट होने वाली है। देखिए ये वैकेंसी आपकी दो हज़ार चौदह कितनी पुरानी है और यहाँ पर क्या-क्या हुआ है।
आप जानते हैं कि ये वैकेंसी जो है हमेशा ही चर्चे में रहा है किसी न किसी तरीके से, क्योंकि इसमें जो है बिहार एसएससी के सचिव भी जो है जेल में गए थे, ये हमेशा जो है विवादों में रहा है। और बहुत सारे छात्र जो है फर्जी ये जो है छात्रों को बैठाकर एग्जाम जो दिलवाए हैं स्कॉलर के द्वारा, उन पर जो है अब शिकंजा कसा जा रहा है। तो जो है आपको बिल्कुल भी सावधान रहने की ज़रूरत है। जितने भी फर्जी छात्र हैं वो बात समझ लें कि वो जो है बच नहीं पाएंगे किसी भी तरीके से, तो जो है वो फिजिकल में जाएँ ही मत तो ज़्यादा अच्छा होगा। इसके अलावा देखिए एक और बात है कि जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय में भी ऐसे छात्र जो कि गलत तरीके से एग्जाम में बैठे होंगे उनको जो है कार्रवाई ज़रूर की जाएगी। और जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उसमें जो 2016 वाले छात्र ऐसे हैं जिन्होंने गलत तरीके से फॉर्म भरा था, उनको भी जो है निश्चित तौर पर जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में यानी कि काउंसलिंग से जो है बाहर कर दिया जाएगा। इसलिए वो ये काम ज़रूर करें कि वो जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाएँ ही मत, जिससे कि जो है अगर देखिए अगर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में 2016 वाले छात्र जाते हैं फर्जी वाले, तो जो है सीट खाली रहने की संभावना अधिक बढ़ जाएगी। इसलिए आप जो है अगर 2016 में अगर आपने फर्जी तरीके से जो कुछ छात्र ऐसे हैं वो न जाएंगे, न जाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा अन्य छात्रों के लिए जो वास्तविक तरीके से जो है एग्ज़ाम जो है दिए होंगे। तो देखिए इस वीडियो में ये सूचना देनी आपको बहुत ज़रूरी थी कि ऐसी ऐसी प्रक्रिया देखने को मिल रही है। और फिजिकल जो है अभी आपका वन रक्षी का भी होने वाला है, तो वन रक्षी में लगभग बहुत सारे लगभग चौंतीस सौ कुछ जो है लोगों को शॉर्टलिस्ट किया गया था वन रक्षी के लिए। तो अगर आप सक्षम हैं जाने के लिए तो आप ज़रूर जाइए। देखिए कुछ लोग पूछ रहे थे कि क्या वन रक्षी का अगर हम छोड़ देंगे फिजिकल तो क्या परेशानी होगी। तो देखिए अगर आपका नंबर अच्छा है, अगर आप मेरिट में अच्छे आते हैं तो आपको नॉन टाइपिंग पोस्ट तो मिलने का पूरी पूरी संभावना रहेगा ही। लेकिन अगर आप जाके एक बार अटेंडेंस लगा सकते हैं तो आप जाइए वहाँ पर अटेंडेंस लगा दीजिए कि आप वन रक्षी में जो है फिजिकल में जो है अटेंडेंस लगा दीजिए। क्वालिफाई करें या ना करें बात अलग है, लेकिन आप अटेंडेंस लगा सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका नंबर अच्छा आ रहा है तो आप नॉन टाइपिंग, देखिए नॉन टाइपिंग में बहुत सारे पोस्ट हैं, लगभग आठ हज़ार के आसपास जो है नॉन टाइपिंग पोस्ट हैं। तो नॉन टाइपिंग में पोस्ट में जो है आपको मिलने की पूरी पूरी संभावना रहेगी, तो इसके लिए भी आपको जो है परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं और इस वीडियो में बस फर्जी छात्रों के लिए है कि सावधान हो जाएं, आपको जो है बिल्कुल भी बचकर रहना है, क्योंकि आपको जो है किसी प्रकार से जो है छोड़ा नहीं जाएगा अगर फर्जी छात्र यहाँ पर मिलेंगे तो। इस वीडियो में इतना रखते हैं, वीडियो को जरूर शेयर करिए, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।